नमस्ते दोस्तों, UPSC AKHADA में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारी एनवायरनमेंट के कोर्स के अंदर आज हम जो टॉपिक पढ़ेंगे वो है Ecology and ecosystem. अगर Ecology की बात करें सबसे पहले तो the term ecology was coined by German biologist Ernst Haeckel. Ernst Haeckel ये नाम आपको स्टेट पीसीएस एग्जाम है या एसएससी या बाकी एग्जाम जो हैं उनके अंदर पूछा जा सकता है, तो आपको नाम याद रखना है अर्नस्ट हैकेल, ठीक है। और अगर डेफिनेशन की बात करें तो Ecology में be defined as the scientific study of the relationship of living organism with each other and with their environment. तो यहाँ पे आपको दो तीन कीवर्ड याद रखने हैं। आप जब भी कोई डेफिनेशन याद रखो करो तो उसके दो तीन कीवर्ड याद रखो, ठीक है, तो इससे आपको ईजिली हो जाएगा याद करना। तो पहले बात तो क्या साइंटिफिक स्टडी है, क्योंकि लॉजी वर्ड आ गया, तो जहां भी लॉजी वर्ड आए इट मीन्स अ स्टडी को, ठीक है। तो लॉजी मीन्स स्टडी और Ecology मीन्स एनवायरनमेंट के बारे में स्टडी। तो it is a scientific study of environment, ठीक है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स उन सब के बारे में स्टडी है। तो it is a scientific study of the relationship of living organisms with each other and their environment. तो अगर आप ये देखो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं तो इनका रिलेशनशिप आपस में एक दूसरे से कैसे है, ठीक है। जैसे ये भी प्लांट और की जो डियर है, मान लो ये ग्रास को खा रहा है या प्लांट को खा रहा है, तो इनका रिलेशन आपस में और इनका रिलेशन एटमॉस्फेयर या फिर इनका रिलेशन एनवायरनमेंट के साथ क्या है, ठीक है। तो इसकी कंप्लीट स्टडीज को बोलते हैं Ecology. अब बात करते हैं लेवल्स ऑफ इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। तो क्या-क्या लेवल्स हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर बात करें लेवल्स में तो सबसे पहले आता है इंडिविजुअल। तो एक सिंगल इंडिविजुअल, ठीक है, एक वो इंडिपेंडेंट ऑर्गेनिज्म, जो इंडिपेंडेंट ऑर्गेनिज्म होते हैं वो होते हैं इंडिविजुअल्स। उसके बाद आता है पॉपुलेशन, फिर कम्युनिटी, फिर ecosystem, देन उससे बड़ा फिर बायोम और लास्ट में बायोस्फीयर। अगर इनको एक्सप्लेनेशन की बात करें इनकी, तो इंडिविजुअल क्या है? Individual is an independent organism, जैसे कि एक सिंगल रैबिट, एक सिंगल इवन ह्यूमन बीइंग, ठीक है, कोई भी एक पर्सन है वो एक इंडिविजुअल है। और अगर एक स्पीशीज के बहुत सारे इंडिविजुअल एक साथ ग्रुप हो जाते हैं तो उसको बोलते हैं population. Group of organism usually of same species, अब ये वर्ड है same species, occupying a definite area at a specific time, example human population. अगर ग्रुप ऑफ रैबिट्स हैं तो वो भी रैबिट की पॉपुलेशन हो जाएगी, पर बात यहाँ पे क्या है कि सेम स्पीशीज की होनी चाहिए, ठीक है। कम्युनिटी के अंदर क्या होगा, स्पीशीज डिफरेंट होंगी, तो population of plants and animals of different, यहाँ पे ऑफ डिफरेंट स्पीशीज, तो यहाँ पे क्या है डिफरेंट स्पीशीज है, ये कीवर्ड है यहाँ पे, ठीक है। तो जो कम्युनिटी है इसमें आपको क्या करना है, डिफरेंट स्पीशीज, ये वर्ड याद रखना है। और यहाँ पे क्या था, सेम स्पीशीज।
Example grassland community, इसके अंदर आपको देखो ग्रास भी मिलेंगी, ट्रीज भी मिलेंगे, एनिमल्स, तो पूरी कम्युनिटी है, इसके अंदर क्या डिफरेंट स्पीशीज है। फिर कम्युनिटी से ऊपर ecosystem, तो ecosystem के अंदर क्या आएगा, कम्युनिटी वाला पार्ट तो पूरा आएगा, ठीक है, तो कम्युनिटी वाले जितने भी ऑर्गेनिजम्स है वो सारे आएंगे, प्लस साथ साथ उनका एनवायरनमेंट भी आ जाएगा। तो ecosystem के अंदर दोनों चीजें आती हैं, organisms plus their environment. So community of living beings plus their physical environment, both interacting and exchanging material between them. दूसरी बात क्या है कि they both are interacting and exchanging material between them. तो ecosystem के अंदर आप, वैसे मैंने पहले बताया था ecology के अंदर भी कि एनवायरनमेंट आप ये ऑर्गेनिज्म आपस में भी एक दूसरे से रिलेट कर रहे हैं, साथ में इनका रिलेशनशिप एनवायरनमेंट के साथ भी है। अब फर्क क्या है ecosystem और ecology में? फर्क यही है कि ecology होती है वो एक ecosystem की स्टडी होती है, तो लॉजी मीन स्टडी, और ecosystem क्या है, it is a community of living beings plus their physical environment. Also organisms are interrelated with each other and they have relationship with their environment also. उसके बाद ऊपर और अगर हायर लेवल organization की बात करें देन कम्स द बायोम्स, और फिर लास्ट में बायोस्फीयर। तो बायोम से पहले एक बार आपको बायोस्फीयर बताता हूँ, ठीक है। तो बायोस्फीयर क्या होता है, part of the earth where life can exist. तो अगर आप ऐसे मान लीजिए ये अर्थ है, अर्थ में आपके तीन कंपोनेंट है, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, ठीक है, और एटमॉस्फेयर। लिथोस्फीयर जो है आपका लैंड वाला पार्ट है, हाइड्रोस्फीयर वाटर वाला, एटमॉस्फेयर जो आपका क्लाइमेट वाला पार्ट है, ठीक है। उसके अंदर क्या है, उसमें अगर इन तीनों का कॉमन है ले हम ये, तो कुछ एरिया ऐसे आएगा जहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट करती है। अर्थ में सारी जगह पे लाइफ एग्जिस्ट नहीं करती, कुछ एरिया है जहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट करती है, उसको हम बोलते हैं बायोस्फीयर। तो part of the earth where life can exist, it is known as biosphere. अभी बायोस्फीयर को ही हमने डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। So biosphere different is sub divided into different parts, और उसको क्या बोलते हैं बायोम्स। और वो डिवाइड किस बेसिस पे किया हुआ है, आपके क्लाइमेटिक बेसिस पे। The terrestrial part of biosphere, जो भी बायोस्फीयर का टेरेस्ट्रियल पार्ट है, that is divisible into different regions called as biomes. तो उनको क्या बोलते हैं, बायोम्स बोलते हैं। Characterized by climate, vegetation, animal and soil type. तो इट मींस कि जो भी बायोम होगा उसका एक डिफरेंट क्लाइमेटिक कंडीशन होगी, डिफरेंट उसकी वेजिटेशन होगी, डिफरेंट उसके सॉइल टाइप होगा, और एक डिफरेंट उसका एनिमल्स होंगे, एनिमल्स किंगडम होगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हर एक बायोम की डिफरेंट होती हैं। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ डिफरेंट टाइप्स ऑफ बायोम्स, ठीक है। तो biome refers basically to terrestrial areas. तो मोस्टली आप जनरली आप देखोगे बायोम्स कहाँ पे मिलेंगे आपको, टेरेस्ट्रियल एरिया पे मिलेंगे। लेकिन जो एक्वेटिक सिस्टम है उसको भी हमने डिवाइड कर रखा है डिफरेंट रीजन्स में, एंड बेस्ड ऑन सैलिनिटी।
The aquatic system like seas, rivers are also divided into different distinct life zones. तो वो भी डिस्टिंक्ट लाइफ जोन में डिवाइडेड है on the basis of salinity. और ये बायोम जो डिवाइडेड है ये on the basis of climate है। Then the climate determines the boundaries of biome. ये मैंने आपको बताया कि जो बायोम है उनकी जो डिफरेंट बायोम्स हैं they are divided on the basis of the climate. Climate के अंदर आपका टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन आएगा। इस डायग्राम से आप समझ पाएंगे कि जो हमारी अर्थ है यानी कि बायोस्फीयर है, it has been divided into different biomes, और कहाँ पे कौन कौन से बायोम्स हैं। तो अगर मान लीजिए ये आपका इक्वेट, ये अर्थ है, ठीक है, और ये आपका जीरो डिग्री है इक्वेटर, तो ये जीरो डिग्री वाला है। मैंने अभी नदर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहा हूँ मैं इसमें, आप मान लीजिए ये वाला पोर्शन जो है ये इसकी बात चल रही है नदर्न हेमिस्फीयर की, तो इसमें ये जीरो डिग्री है और ये नाइन्टी डिग्री है, और इसमें ऐसे ये जीरो डिग्री, यहाँ पे नाइन्टी डिग्री है। तो जब आप नदर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहे हैं, जीरो डिग्री से नाइन्टी डिग्री पे जा रहे हैं, तो ऐसे आपको डिफरेंट डिफरेंट बायोम्स मिलेंगे। और इसमें आपको क्लाइमेटिक कंडीशन कैसे चेंज होंगी, if you will move from equator to the poles then there will be decrease in the temperature, ठीक है। और ये जो है पोर्शन है, मान लो ये आपका, अ, ईस्टर्न साइड ऑफ कॉन्टिनेंट है और ये वेस्टर्न साइड है, तो ईस्ट से अगर आप वेस्ट आ रहे हो तो क्या होता है, कॉन्टिनेंट में एरिडिटी इंक्रीज होती है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, मॉइस्चर कम हो रहा है, ठीक है, डिक्रीजिंग मॉइस्चर। यहाँ पे रेनफॉल काफ़ी ज़्यादा है, यहाँ पे रेनफॉल कम है, और ऐसे यहाँ पे टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा है और टेम्परेचर ऊपर कम होता जा रहा है। तो जब ये, ये एरिया है जो जहाँ पे रेनफॉल भी क्या है, सॉरी ये हाँ मॉइस्चर भी ज़्यादा है और टेम्परेचर भी ज़्यादा है, तो वहाँ पे आपको कैसा बायोम मिलेगा, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। क्यों ये जो, आ, इक्वेटर से लेके लगभग यहाँ पे 23 डिग्री एंड हाफ तक आपको ट्रॉपिकल रीजन मिलेगा। तो जितने भी बायोम मिलेंगे आपको ट्रॉपिकल से रिलेटेड मिलेंगे, उससे ऊपर फिर टेम्परेट, फिर और ठ-, अ, ठंड बढ़ती जा रही है, फिर टाइगा, टुंड्रा और पोलर। तो आप इधर से, अ, ये तो हो गया आपका किसके बेसिस पे, टेम्परेचर के बेसिस पे। और जब आप ईस्ट टू वेस्ट मूव करोगे तब आपका होएगा प्रेसिपिटेशन या मॉइस्चर के बेसिस पे। तो फर्स्ट है tropical rain forest, further moisture decreases, then it will become tropical deciduous forest, then savanna और लास्ट में वार्म डेजर्ट। तो ये आपके डिफरेंट बायोम्स आ गए ट्रॉपिकल रीजन में। टेम्परेट रीजन की बात करें, here moisture will be more, so you will find temperate deciduous forest. Then moisture will further reduce, it will lead to formation of temperate grassland. So this area of temperate grassland, prairies, आपके स्टेपीज इसी रीजन में मिलते हैं। Then further Mediterranean scrub forest, ये आपका आएगा मेडिटेरेनियन रीजन। फर्दर आप नॉर्थ मूव करेंगे तो आपका जो बायोम नेक्स्ट आएगा दैट इज बोरियल और टाइगा बा, taiga biome, then tundra and finally polar. So this is the different, these are the different biomes and they are divided on the basis of climate, and based on the different climatic condition you will find different plants and animals and soil type here.
Next is ecosystem and its components. So ecosystem, the term ecosystem is coined by A G Tansley. देखो हर एक ecology के मैंने आपको बताया किसने कॉइन किया, ठीक है, ecosystem भी, तो ये आपके स्टेट पीसेस मैंने आपको बताया, या एसएससी या बैंक एग्जाम, उनमें कई बार पूछ लेते हैं, तो आपको जो मेन मेन टर्म्स हैं उनका पता होना चाहिए किसने कॉइन किया है। तो the term is coined by A G Tansley, ठीक है। अब ये मैं डेफिनेशन आपको पहले डिस्क्राइब कर चुका हूँ कि ecosystem क्या है। It is a combination of community of living beings plus their, uh, physical environment and both are interacting and exchanging materials between them, जैसे plants, animals, people, water and soil. अब एबायोटिक और बायोटिक कंपोनेंट होते हैं इसमें, हम पढ़ेंगे अभी, ठीक है। और जो एनिमल है या लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, they are relating with each other also and they are also exchanging material with their environment also. और इस पूरे को बोलते हैं हम क्या, ecosystem. तो ecosystem में केवल ऑर्गेनिजम्स नहीं आते, ये बात ध्यान रखना आप, ऑर्गेनिज्म के साथ साथ उसका environment भी आता है। तो combination of, combination of organisms and their environment is known as ecosystem. उसके बाद स्केल की अगर बात करें ecosystem की, तो ecosystem एक ट्री है, that is also an ecosystem in itself, and a large forest it is also an ecosystem. तो इसका स्केल है ना काफ़ी वेरी करता है। एक स्मॉल ट्री भी आपस में अपने आप में एक ecosystem है, एंड एक फॉरेस्ट है वो भी अपने आप में एक ecosystem है, ठीक है। क्योंकि ट्री से देखो आप, ट्री में भी सारे कंपोनेंट है, वो बायोटिक है बायोटिक, ठीक है। तो इसलिए ट्री अपने आप में उसके ट्री एक, जैसे, इंटरेक्ट करता है किससे, आपके environment से, सनलाइट लेगा, ठीक है, एयर पे फर्क पड़ता है, और उसमें फिर बर्ड्स भी आते हैं, ठीक है। तो अपने आप में फिर उसमें डिकम्पोजर्स भी हैं, जो अगर डिके मटेरियल है उसको डिकम्पोज करते हैं। तो ट्री अपने आप में एक पूरा ecosystem है, और सेम जो फॉरेस्ट है वो तो है ही अपने आप में एक फॉरेस्ट ecosystem. उसके बाद if one part of ecosystem damage it has impact on others. ये बात आपको समझने वाली बात है कि ecosystem के अंदर अगर एक पार्ट डैमेज होएगा तो उसमें क्या होगा, फिर बाकी पार्ट के ऊपर भी इफेक्ट करता है। एक्चुअली कोई भी सिस्टम हो उसकी कैरेक्टरिस्टिक यही होती है कि अगर उसका कोई एक पार्ट डैमेज होगा ना तो वो बाकी चीज़ों पर भी इंपैक्ट करेगा। तो आपको ये बात भी ध्यान रखना है। इसीलिए हम देखो कोई भी स्पीशीज होती है ecosystem के अंदर, हम कोशिश करते हैं उसको बचाया जाए, क्योंकि पता नहीं अगर उसकी स्पीशीज के लॉस्ट होने से बाकी ecosystem पे क्या क्या फर्क आएगा, ठीक है। तो काफ़ी फर्क आता है, पूरा ecosystem भी डैमेज हो सकता है अगर उसका एक पार्ट खराब हुआ तो। तो इसीलिए one, if one part of ecosystem damage it impacts other parts also. अब हम देखते हैं डिफरेंट कंपोनेंट्स क्या हैं ecosystem के। तो जो ecosystem के कंपोनेंट है, it has been divided into two parts, one is biotic, other is abiotic. Biotic के अंदर वो आएंगे जो लिविंग पार्ट है, ठीक है। तो living components are comes under biotic. तो सबसे पहले प्रोड्यूसर्स, प्रोड्यूसर्स प्लांट्स, ठीक है। फिर आएंगे कंज्यूमर्स जैसे एनिमल्स, और लास्ट में आएंगे आपके डिकम्पोजर्स। जो भी प्लांट्स एनिमल्स इनमें जो भी डेड मटेरियल हुआ उसको डिकम्पोज कौन करेगा, डिकम्पोजर्स। तो ये जो लिविंग पार्ट है ecosystem, जो ecosystem का लिविंग पार्ट है वो आता है आपका बायोटिक कंपोनेंट्स में, प्रोड्यूसर, कंज्यूमर, डिकम्पोजर्स। डिकम्पोजर्स में देखो याद रखना कौन क्या क्या आता है, fungi, bacteria and other micro organisms. उसके बाद है न्यूट्रिएंट रिसाइकलिंग। तो इनका जो काम है, डिकम्पोजर का काम क्या है, न्यूट्रिएंट को रिसाइकल करना। तो न्यूट्रिएंट रिसाइकल इनका काम है।
उसके बाद एबायोटिक, बायोटिक कंपोनेंट कर लिए। एबायोटिक में आपका क्या आएगा, that are non living part of the ecosystem. तो इसमें आपके energy, radiation, temperature, atmospheric gases and winds, ठीक है, टोपोग्राफी, सॉइल, मिनरल्स, ये सारे पार्ट आपके इसमें आएंगे एबायोटिक में। इसके बाद एक और पार्ट इंपॉर्टेंट है, वो है ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस। तो एबायोटिक के अंदर ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस भी आते हैं, जैसे आपके प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स, लिपिड्स। और ये क्या करते हैं, they, they form the building block of the life. तो जो लिविंग सिस्टम है उसका building blocks, they form the building blocks of the living system. और एक और इंपॉर्टेंट बात है इसके बारे में कि they act as the link between abiotic and biotic component. So they make a link between the biotic and abiotic component, ठीक है। अब हम करेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ ecosystem. तो डिफरेंट टाइप ऑफ ecosystem है, फर्स्ट है natural ecosystem. Natural ecosystem they occur in nature and they are self regulatory. So they occur in nature and can survive even without human intervention. तो ये सेल्फ रेगुलेटरी होते हैं। जैसे आप मान लो फॉरेस्ट ecosystem है, आपको चाहे उसको डिस्टर्ब मत करो आप, ठीक है, वो अपने आप ही सस्टेन कर लेगा। तो दे आर सेल्फ रेगुलेटरी, अपने आप रेगुलेट करेंगे और अपने आप ही सस्टेन करते हैं, अपना अपने आप सर्वाइव और सस्टेन करते हैं, ठीक है। ह्यूमन इंटरवेंशन रिक्वायर नहीं होती नेचुरल ecosystem में। और and they provide us food, fuel, fodder and medicine. ये ecosystem सर्विसेज होती है जो हम आगे बढ़ेंगे। उसके बाद है man made ecosystem. The for now the sustenance for the man made ecosystem it depends on human beings, so sustain by human intervention. जैसे आप जू और गार्डन देख लो, ठीक है, तो जू के अंदर भी जो एनिमल्स हैं उनको फीड करने के लिए ह्यूमन बींग्स चाहिए, ठीक है, तो इसीलिए these systems are man made ecosystem, they survive और sustain by the human intervention. तो ये टू टाइप्स ऑफ आपके ecosystem हो गए। नेक्स्ट आता है इकोटोन। ये कॉन्सेप्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे क्वेश्चन भी आ चुका है, तो आपको ढंग से समझना है इस कॉन्सेप्ट को। इकोटोन क्या है? It is a junction, main word है जंक्शन, ठीक है, junction between two और मोर डाइवर्स ecosystem. तो दो डाइवर्स ecosystem है, उनके बीच का जो जंक्शन है उसको बोलते हैं हम क्या, इकोटोन। अब देखो यहाँ पे एक लैंड ecosystem है, एक एक्वेटिक ecosystem है। So these are two diverse ecosystem, one is land, other is aquatic, and the junction between them this is known as ecotone. So this is a junction, it is known as ecotone. अब बात करें एग्जाम्पल्स की, तो डिफरेंट एग्जाम्पल्स क्या हैं? Estuary. Estuary is a link between river and sea. Suppose a river is flowing and it is joining sea, this is the sea. So estuary form here at the junction of where the rear, uh, river is joining the sea, here forms the estuary. So it is also a junction. Okay, so estuary is an example of Ecotone. Next is river bank. So same the river is flowing, here is a bank. तो it is a link between terrestrial, it is a terrestrial area and aquatic biomes, and river is the aquatic biome. तो यहाँ पे जो जंक्शन होगा ये भी इकोटोन है, ठीक है। Next is mangrove and marine, sorry mangrove, जो मैनग्रोव्स हैं वो भी एक इकोटोन का पार्ट है, and it forms a link between और junction between marine and terrestrial environment, ठीक है। तो आप कोस्टल एरिया से फाइंड करोगे मैनग्रोव्स, मैनग्रोव्स कहाँ पे होते हैं? कोस्टल एरिया में। सो इट फॉर्म्स अ इकोटोन और a junction between marine environment and terrestrial environment. तो ये तीनों एग्जाम्पल्स, ऐसे काफी एग्जाम्पल्स होते हैं जो दो डिफरेंट डाइवर्स ecosystem के बीच में जंक्शन बनाते हैं, उनको बोलते हैं इकोटोन। अगर बात करें कैरेक्टरिस्टिक्स की, तो इनकी पहली कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है कि the there is a progressive increase in the species composition of one coming community and decrease of the other. अगर यहाँ से आप मूव कर रहे हो, ये इकोटोन है यहाँ से, ठीक है, तो यहाँ से आप इधर मूव करोगे तो इधर लैंड की स्पीशीज ज़्यादा मिलेंगी आपको, ठीक है, वाटर वाली कम होंगी। फिर जैसे इधर आ जाओगे तो वाटर से रिलेटेड जो स्पीशीज है वो ज़्यादा मिलेंगी और लैंड वाली यहाँ पे कम हो जाएंगी। तो ये कैरेक्टरिस्टिक है आपकी इकोटोन की। उसके बाद है a well developed ecotone contains organisms which are entirely different from that of the adjoining communities. एक मान लो यहाँ पे इकोसिस्टम है, ठीक है, लैंड वाला, यहाँ पे जो कम्युनिटीज मिल रही है और यहाँ पे जो कम्युनिटीज मिल रही है, तो जरूरी नहीं है सेम कम्युनिटीज यहाँ पे मिले आपको, कुछ कम्युनिटीज या स्पीशीज ऐसी होंगी जो इन दोनों में नहीं मिलती है, ठीक है। ये इसकी सेकंड कैरेक्टरिस्टिक है। और जो थर्ड कैरेक्टरिस्टिक है वो काफी इंपॉर्टेंट है, उसको बोलेंगे हम एज इफेक्ट। तो एज इफेक्ट क्या होता है? Sometimes the number of species and the population density is greater than the either ecosystem, this is called edge effect. तो कई बार आपको क्या होगा, आपको पता चलेगा कि यहाँ पे जो है ना नंबर ऑफ स्पीशीज कितनी है, लैंड पे हंड्रेड है मान लो, और अगर एक्वेटिक में टू हंड्रेड है, ठीक है, तो यहाँ पे थ्री हंड्रेड है, यानी कि जो इकोटोन के अंदर नंबर ऑफ स्पीशीज वो दोनों ecosystem है उनसे ज्यादा है, तो उस चीज को क्या बोलते हैं, एज इफेक्ट। तो ये हो गया आपका इकोटोन के बारे में। नेक्स्ट है नीश, ठीक है, इससे भी UPSC क्वेश्चन पूछ चुका है, तो इसको पता होना चाहिए आपको, ये बेसिक टर्म्स और कुछ कंसेप्ट है ecosystem से रिलेटेड जो उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। स्पीशीज की एक यूनिक नीश होगी, ठीक है, तो जैसे कि यूनिक फंक्शनल रोल और place of a species, species की बात हो रही है तो हर एक स्पीशीज की एक यूनिक नीश होती है, तो यूनिक फंक्शनल रोल और a place of a species in an ecosystem. तो एक ecosystem के अंदर हर एक स्पीशीज की क्या होगी, एक यूनिक आपकी या तो फंक्शनल रोल होगा, उसका कोई फंक्शन यूनिक होगा, या फिर उसका क्या होगा, एक प्लेस होगी वो यूनिक होगी, ठीक है। तो जैसे कि अगर आप ये देखो, ये ecosystem मान लो, अगर यहाँ पे ये एक प्लांट है, ठीक है, उसके अंदर ये जो डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स है ना, ये डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है। तो इनकी एक यूनिक प्लेस है, जो यहाँ वाले हैं वो यहीं रहेंगे, इधर वाले ऑर्गेनिज्म इधर रहेंगे, इधर वाले इधर, ठीक है। तो डिफरेंट जो ये है ना स्पीशीज, इन्होंने अपनी एक फंक्शनल रोल बना रखा है, इनका काम अलग है, इनका काम अलग है, इनका काम अलग है, ठीक है। तो एक ecosystem के अंदर there is a unique functional role और a place of a species in an ecosystem, इसको बोलते हैं नीश। नेचर में ऐसा प्लान है कि यहाँ पे एक ही टाइप के ऑर्गेनिजम्स रहेंगे, ठीक है। तो अगर मान लो दो तीन स्पीशीज एक जगह रहने लगी तो क्या करेंगे लोग, कंपीट करेंगे आपस में एक दूसरे के साथ, रिसोर्स के साथ, और तब तक करेंगे तब तक एक स्पीशीज खत्म ना हो जाए। इसलिए क्या होता है, a niche is unique for a species while many species share the habitat. तो यहाँ पे different species they can share the habitat. Habitat एक कॉमन थी, एक ट्री, ठीक है, या प्लांट, लेकिन उनकी जगह यानी कि प्लेस और फंक्शनल रोल, उनका काम वो डिफरेंट है और वो यूनिक भी है, ठीक है। No two species in the habitat can have the same niche, same niche नहीं है किसी की। This is because two species occupy the same niche, they will compete with one another until one is displace. ये मैंने आपको बताया, अगर दोनों सेम नीश अप्लाई करेंगे, ठीक है, जगह पे रहेंगी, अगर ये भी यहाँ पे आके रहने लग गया तो ये कंपीट करेंगे रिसोर्स के लिए, ठीक है ना, और उनमें से फिर एक को डिस्प्लेस होना पड़ेगा, तो इससे क्या होगा, ecosystem डिस्ट्रॉय हो जाएगा। इसलिए हर एक, और आपको ये याद रखना है कि हर एक स्पीशीज का एक यूनिक क्या है, रोल है, फंक्शनल रोल है और यूनिक प्लेस है हैबिटेट के अंदर, इसको नीश बोलते हैं। उसके बाद एग्जाम्पल की बात करें, a large number of different species of insects, तो ये डिफरेंट स्पीशीज ऑफ इंसेक्ट्स है, may be part of the same plant, तो एक प्लांट ecosystem उसका सेम है, उसके अंदर एग्जिस्ट कर रहे हैं, but they, they can coexist, but they feed on the different parts and the of the same plant. So कुछ यहाँ पे रूट्स पे है, कुछ लीव्स पे है, कुछ यहाँ पे आपके स्टेम पे हो जाएंगे, ठीक है, कुछ टॉप ऑफ द ट्री पे होंगे, तो ये they will occupy the different part of a tree और अ प्लांट, तो इसको बोलते हैं नीश। अगर एडेप्टेशन की बात करें, an adaptation is thus the appearance. अब देखो वर्ड्स देखना, किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर उसकी अपीयरेंस या उसका बिहेवियर या उसका mode of life of an organism that allow it to survive in a particular environment. एक पर्टिकुलर environment, जैसे हमने बायोम्स पढ़े थे, डिफरेंट बायोम्स, ठीक है, कोई डेजर्ट बायोम है, कोई कोल्ड बायोम है, ठीक है, कोल्ड रीजन का टुंड, कोई टुंड्रा है, कोई टैगा है, टाइगा है, तो डिफरेंट जो आपके पर्टिकुलर environment है या डिफरेंट environment है उसके अंदर, ठीक है, the organism they will have certain appearance there और there is they have certain adaptations, ठीक है, और वो एडेप्टेशन क्या है, their mode of life. So they develop certain mode of life और सर्टेन बिहेवियर और देयर अपीयरेंस, उनकी अपीयरेंस ऐसे हो जाएगी कुछ, ताकि वो उस environment में सस्टेन कर पाए। अगर हम बात करें एग्जाम्पल्स की, तो आप देखो डेजर्ट ecosystem में एक्सटेंसिव रूट सिस्टम होता है प्लांट्स का, तो ये क्या उनकी, उन्होंने एडेप्टेशन की है। जैसे मान लो ये आपका प्लांट, और उन प्लांट्स के क्या है, जो रूट्स है वो काफ़ी डीप है, तो ये इसके क्या है, एडेप्टेशन है, इसने उसका जो मोड ऑफ लाइफ है प्लांट का वो ऐसा है कि वो डेजर्ट environment में सस्टेन कर सके। तो एग्जाम्पल डेजर्ट ecosystem क्या है, extensive root system of plants to tap water, क्योंकि डेजर्ट एरिया में जो वाटर होता है काफ़ी नीचे मिलता है, तो इस वाटर को टैप करने के लिए इनकी रूट्स क्या होती है, काफ़ी डीप होती है। तो ये प्लांट्स का क्या क्या एडेप्टेशन हो गया। उसके बाद है अगर कैमल की बात करें, can live without food for many days by storing food in hump. अब कैमल को आप देखना, कैमल का क्या होगा, हम्प होगा। तो यहाँ पे हम्प में ही हम्प क्यों है, ये हम्प इसलिए क्योंकि कैमल क्या है, फूड स्टोर कर सकता है यहाँ पे फैट्स की फॉर्म में, और ठीक है, और काफ़ी दिन तक अगर फूड नहीं मिलता तो कैमल जो फैट्स से यहाँ पे स्टोर है उससे उसकी बॉडी में फूड वहाँ से आ जाएगा, सप्लाई हो जाएगा, और ये काफ़ी दिन सर्वाइव कर सकता है विदाउट हैविंग फूड। तो ये कैमल की क्या है, एडेप्टेशन है डेजर्ट रीजन की। तो आप ये बात ध्यान रखना, ठीक है, जो भी हम डिस्टिंक्शन कर देते हैं किसी, हम कहते हैं कोई एनिमल ख़राब है या अच्छा है या देखने में अच्छा नहीं लग रहा या इसका ये ऊपर है, तो हमें कोई, हम ये कोई विदाउट रीज़न नहीं है। कुछ जैसे कि मान लो कुछ एरियाज में लोग क्या होते हैं, डार्क कलर के होते हैं, ठीक है, कुछ में फेयर होते हैं, तो ये रेशियल डिस्टिंक्शन की बात नहीं, एक्चुअली नेचर ने ऐसा बनाया क्योंकि ताकि उस एरिया में एडेप्ट कर सकें। तो ये हम्प इसका जो कहेंगे ना कि ऊपर उठा हुआ है या किसी को ख़राब लग रहा है, उसका पीछे रीज़न है, वो ऐसे नहीं है कि आपके शेप या आपके सोचने से कुछ होगा, क्योंकि पर्टिकुलर जो एरिया है उसके अंदर कैसे एडेप्ट करना है ऑर्गेनिजम्स को, ह्यूमन बींग्स को भी, तो उसके हिसाब से हमारे जो अपीयरेंस है, हमारा बिहेवियर और हमारा मोड ऑफ लाइफ चेंज हो जाता है। अब नेक्स्ट है ecosystem सर्विसेज, ठीक है, ये भी टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे भी क्वेश्चन आ चुका है UPSC में, ठीक है। तो आपको डिफरेंट कंसेप्ट पता होना चाहिए क्या होता है ecosystem सर्विसेज और क्या क्या डिफरेंट ecosystem सर्विस प्रोवाइड करता है हमें ecosystem. तो अगर ecosystem सर्विस की बात करें तो जो भी बेनिफिट्स ह्यूमन बींग्स को ड्राइव होते हैं ecosystem से, they are known as ecosystem services. So benefits derived by humans from ecosystem. अब इसके जो बेनिफिट्स, ठीक है, वो उसको हमने चार कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है, regulating benefits, provisioning benefits, cultural benefits, supporting benefits, ठीक है। तो अगर रेगुलेटिंग की बात करें तो ecosystem कहीं ना कहीं काफ़ी चीज़ें रेगुलेट करता है ह्यूमन बींग्स के लिए, ठीक है। जैसे अगर ट्रीज होंगे तो एक एटमॉस्फेयर थोड़ा कूल रहेगा, तो क्लाइमेट रेगुलेटेड रहेगा। ट्रीज से ये भी फायदा होता है कि फ्लड भी कंट्रोल होती है, नेचुरल हजार्ड कंट्रोल हो जाते हैं, लैंडस्लाइड कंट्रोल होती है, क्योंकि जो रूट्स है वो क्या करती है, जो सॉइल है उसको बाउंड करके रखती है, बाइंड करके रखती है। तो रेगुलेटिंग बात करेंगे, रेगुलेट इकोलॉजिकल बैलेंस, उसके अंदर आएंगे आपके climatic regulation, natural hazard regulation, काफ़ी प्लांट्स और ट्रीज भी होते हैं जो वाटर को प्योरीफाई करते हैं, ठीक है, जो पॉल्यूटेंट्स हैं उनकी रूट्स या का एब्जॉर्ब कर लेगा उसको, ठीक है, और वाटर को प्योरीफाई करते हैं। तो वाटर प्योरीफिकेशन, पॉलिनेशन, पॉलिनेशन का क्वेश्चन आया था। तो ये सारी क्या है, रेगुलेटिंग ecosystem सर्विसेज हैं। उसके बाद है प्रोविजनिंग की। तो प्रोविजनिंग वर्ड जब भी आए ना, जो भी चीज़ या रिसोर्सेज जो हम ecosystem या एनवायरनमेंट से ड्राइव करते हैं, जिससे हमें क्या, सॉरी, हमें क्या हो रहा है, इकोनॉमिक बेनिफिट हो रहा है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, प्रोविजनिंग सर्विसेज। तो इसके अंदर क्या आएंगे, कुछ प्रोडक्ट्स आएंगे, raw material, example food items, medicine, ठीक है, और जो एनर्जी के रिसोर्सेज हो गए वो, या मिनरल रिसोर्सेज हो गए, तो ये सारे आपके क्या हैं, एक और कुछ ecosystem सर्विसेज, रेगुलेटिंग हो गया, प्रोविजनिंग हो गया, सपोर्टिंग, सपोर्टिंग बाद में करेंगे, उसका कल्चर लाओ। तो कल्चरल में क्या आएगा आपका, टूरिज्म, रिक्रिएशन, एस्थेटिक। जो भी हम जैसे टूरिज्म जाते हैं हम एक अच्छा फील करते हैं, एस्थेटिक लुक आता है, ठीक है। तो ये सब लास्ट में सपोर्टिंग सर्विसेज, ठीक है। जो ये सपोर्टिंग सर्विसेज हैं they form the basis of for other services. जितनी भी सर्विसेज हैं बाकी बेस किस पे है, सपोर्टिंग सर्विसेज। इनको अगर ये सर्विस नहीं होगी ना तो बाकी भी सस्टेन नहीं कर पाएंगे। इसके अंदर क्या क्या आता है, जैसे आपका सॉइल फॉर्मेशन, अगर सॉइल नहीं होगी, ठीक है, तो कैसे ट्रीज होंगे, कैसे बाकी ecosystem सर्विस होंगी, ठीक है। तो ये क्या आपका, they support the other three services. उसके बाद है न्यूट्रिएंट साइकिलिंग। जो न्यूट्रिएंट साइकिलिंग है, ठीक है, सॉइल है, सॉइल के साथ न्यूट्रिएंट्स भी चाहिए प्लांट्स को, अगर न्यूट्रिएंट्स भी नहीं होंगे तब भी ecosystem डेवलप नहीं कर पाएगा। तो this supporting ecosystem service, they support the other three services. इसको याद करना है तो आप आरपीएससी से अगर आपको याद आ जाए तो ठीक है, वैसे तो राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन होता है आरपीएससी करना हो तो, लेकिन आप रेगुलेटिंग, प्रोविजनिंग, सपोर्टिंग और कल्चरल, तो आरपीएससी अगर आपको याद है तो आपको चारों ecosystem सर्विसेज याद हो जाएंगी। नेक्स्ट हम करेंगे फंक्शंस ऑफ ecosystem, ठीक है, ये थोड़ा कंसेप्चुअल पार्ट है, समझना ढंग से इसको। तो फंक्शंस क्या है, तीन में डिवाइड किया है फंक्शंस ऑफ ecosystem को, ठीक। पहला एनर्जी फ्लो, तो ecosystem क्या, ठीक है, एनर्जी फ्लो होता है ecosystem के अंदर, and it take place at trophic level, ठीक है, एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल तक कैसे एनर्जी फ्लो होगा वो हम पढ़ेंगे, और किस में पढ़ेंगे हम ये, फूड चेन में, फूड वेब के थ्रू और इकोलॉजिकल पिरामिड्स। तो energy flow is shown by food chain, food web and ecological pyramid. तो पहला फंक्शन आपका क्या हो गया ecosystem का, energy flow that take place at different trophic levels. उसके बाद है आपका ये ट्रॉफिक लेवल की अगर बात करें तो बता देता हूँ आपको, बाद जिस बाद में आपको पता चल जाएगा कि एक ट्रॉफिक लेवल जैसे मान लो प्रोड्यूसर्स हैं, प्लांट्स हो गए, ये एक ट्रॉफिक लेवल हो गया, ठीक है, इनको खाया हर्बीवोरस ने, तो नेक्स्ट ट्रॉफिक लेवल हर्बीवोरस हो गया, इसको खाया किसी, ठीक है, हर्बीवोरस को किसी खाया कार्निवोर ने, और फिर टॉप कार्निवोर। तो ये डिफरेंट आपके क्या है, ट्रॉपिक लेवल्स हैं। तो हर एक ट्रॉफिक लेवल पे एनर्जी से फ्लो होती है, उसको हम शो कर सकते हैं फूड चेन, फूड वेब और इकोलॉजिकल पिरामिड से। उसके बाद है न्यूट्रिएंट साइक्लिंग, ठीक है, जो भी न्यूट्रिएंट्स हैं एटमॉस्फेयर में, ह्यूमन में, ठीक है, तो उनकी साइक्लिंग, ठीक है, या अर्थ क्रस्ट में है, तो इनकी पूरी जो साइकिल होती है, न्यूट्रिएंट साइकिल इसको बोलते हैं, वो सेकंड फंक्शन है आपका किसमें, ecosystem का सेकंड फंक्शन है। उसके अंदर आप पढ़ोगे दो type of cycles, sedimentary cycles, sorry sedimentary cycles और gaseous cycle. Next is ecological succession या फिर ecosystem डेवलपमेंट, ठीक है। तो इकोलॉजिकल सक्सेशन क्या होता है, उसमें आपके दो पार्ट पढ़ना है, ठीक है, वो भी हम डिटेल में करेंगे अभी। पहला है प्राइमरी सक्सेशन होता है और दूसरा सेकेंडरी सक्सेशन। इस स्लाइड्स में आपको ये याद रखना है कि ecosystem के तीन फंक्शन है, पहला है एनर्जी फ्लो, दूसरा है न्यूट्रिएंट साइक्लिंग, ठीक है, और तीसरा है ये इकोलॉजिकल सक्सेशन।
अब हम इनको डिटेल में करेंगे, ठीक है। तो एनर्जी जो फ्लो था उसके अंदर पहला पार्ट क्या था आपका, फूड चेन। तो फूड चेन क्या होता है, उसकी अगर डेफिनेशन की बात करें, it is a series of organ, a series of organism that eat one another resulting in linear flow of energy. मैंने बात की ना, एनर्जी फ्लो की बात करेंगे कि एक सीरीज ऑफ ऑर्गेनिजम्स है, ठीक है, that eat one another resulting in linear flow, और इसमें एक ही डायरेक्शन में फ्लो होगा, लीनियर फ्लो, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखना लीनियर फ्लो है बस, कोई और डाइवर्जन नहीं है इधर उधर। तो a series of organisms eat one another resulting in linear flow of energy and nutrients from one organism to another. तो यहाँ पे ग्रास, फिर ग्रास ऊपर, ग्रास ऊपर को खाया माउस ने, ठीक है, ये क्या हो गया सेकेंडरी कंज्यूमर। फिर टर्शरी कंज्यूमर, माउस को खाया स्नेक ने और स्नेक को खाया ईगल ने, और ये क्या है आपका एपेक्स प्रेडेटर, ठीक है। अब ये देखो साथ साथ एनर्जी बता देता हूँ आपको, एनर्जी फ्लो भी हो रही है, यहाँ से टेन थाउजेंड किलो कैल एनर्जी थी, अब उसके बाद क्या होगी थाउजेंड होगी एनर्जी, नेक्स्ट ट्रॉफिक लेवल पे हंड्रेड होगी, फिर आपकी होगी टेन। अभी एनर्जी कम क्यों हो रही है ये हम आने वाले जो आपका पिरामिड आएगा उसमें बताऊंगा। हर लेवल पे एनर्जी कम होती जाती है, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें जितने भी प्रोड्यूसर्स या कंज्यूमर्स थे, ये जब भी डेथ होती है इनकी, ठीक है, तो इनको डिके करने के लिए क्या होते हैं आपके डिकम्पोजर्स होते हैं। तो देखा हमने ecosystem में पढ़ा था कि प्रोड्यूसर्स होंगे, कंज्यूमर्स होंगे, ठीक है, डिकम्पोजर्स भी होंगे। तो इनको जो ये जो भी है ना प्रोड्यूसर और कंज्यूमर, जब इनके डेथ के बाद इनको डिकम्पोज करने के लिए डिकम्पोजर्स होते हैं ecosystem के अंदर, वो फिर उसको डिकम्पोज करते हैं मैटर को और न्यूट्रिएंट्स जनरेट होते हैं, और these nutrients are further supply to the producers, फिर प्रोड्यूसर ग्रो होते हैं और फिर ये साइकिल चलती है पूरी, ठीक है। तो फूड चेन में आपको याद रखना है there is a linear flow of energy and nutrients from one organism और one trophic level to another. Food chain के बाद अब देखते हैं टाइप्स ऑफ फूड चेन। अब फूड चेन भी टू टाइप्स की होती है, एक होती है आपकी ग्रेजिंग फूड चेन और दूसरी होती है डेट्रिटस फूड चेन। अब इसमें आपको एक वर्ड कीवर्ड याद रखना है कि जो ग्रीन प्लांट से स्टार्ट होगी ना फूड चेन, उसको बोलेंगे ग्रेजिंग फूड चेन, और जो डेड ऑर्गेनिज्म से स्टार्ट होगी उसको बोलेंगे detritus, detritus food chain. So grazing food chain begin from green plants, जैसे grass, grass eaten by grasshopper, ठीक है, grasshopper eaten by frog, frog eaten by ग्रा, सॉरी ग्रास नहीं आएगा यहाँ पे, frog is eaten by snake, ठीक है, and snake is further eaten by hawk. तो ये आपकी जो ग्रेजिंग, ये क्या है ग्रेजिंग फूड चेन है। अगर जो ऐसी फूड चेन जो कि एक डेड ऑर्गेनिज्म से स्टार्ट हो रही है तो उसको क्या बोलते हैं हम, detritus food, food chain. So it start from dead organic matter consumed by micro organism, then further by decomposers. तो ये डेड लीव्स है मान लो, ठीक है, dead leaves if they are, ये अगर आपकी डेड लीफ है and they are eaten by bacteria, क्योंकि स्टार्ट ही कहां से हो रहा है आपकी डेड चीज, डेड थिंग से हो रहा है, तो it is a detritus food chain eaten by bacteria, and bacteria are further eaten by earthworm, earthworm eaten by a bird. तो ये जो ऐसी food chain that start from a dead organic matter, it is known as detritus food chain.
अब आओ फूड वेब पे, ठीक है। तो देखो फूड चेन में तो क्या था, आपको एक लीनियर फ्लो दिख रहा था, एक लीनियर में जा रहे थे, एक लाइन में जा रहे थे सारे ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, एनर्जी फ्लो एक लाइन में थी। इसमें क्या होता है, there is inter relation of food chains. तो many food chain exist in an ecosystem and one organism can be food, ठीक है, can be food to another organism. These interconnecting food chains are called as food web. तो एक ऑर्गेनिज्म जो है वो क्या होगा, दूसरे ऑर्गेनिज्म, मतलब मान लो एक ऑर्गेनिज्म है ये, ठीक है। हम फूड चेन में तो क्या कर रहे थे, एक लीनियर फ्लो देख रहे थे कि सन से आप इसको एनर्जी मिली ग्रास को, ठीक है, ग्रास से, ग्रास में ग्रास को खाया इसने अर्थवॉर्म ने, ठीक है, वहां से फिर इसने फ्रॉग, अर्थवॉर्म को खाया फ्रॉग ने, और फ्रॉग को खाया किसने, ईगल ने। तो ये एक लीनियर, ये होगी आपकी फूड चेन। लेकिन जहां पे मल्टीपल फूड चेन हो जाती है उसको बोलते हैं फूड वेब, कि अर्थवॉर्म को खाया किसने, हैन ने, और हैन को खाया फिर किसने, हॉक ने। तो जो ये जो ईगल है या हॉक है, ये दो ऑर्गेनिज्म को खा रहा है, इसको इसको, ठीक है। तो many food chain exist in a ecosystem and one organism can be food to two और मोर ऑर्गेनिज्म। तो ये ऑर्गेनिज्म जो है, मान लो दिस वन, दिस अर्थवॉर्म है, this can be food for hen also and this can be food for this frog also. तो ये क्या आपका बन गया फूड वेब। तो फूड वेब क्या होता है, these interconnecting food chains are called as food web. तो एक फूड चेन आपकी ये होगी और एक फूड चेन ये होगी, पर ये इंटरकनेक्टेड है यहाँ से। So this interconnected food chain they are known as food web. Next topic है हमारा इकोलॉजिकल पिरामिड्स, ठीक है। The steps of trophic levels, जो हमने डिफरेंट ट्रॉफिक लेवल्स पढ़े थे यहाँ पे, एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में आता है, ठीक है। These are expressed in diagrammatic way, ठीक है। The steps of trophic level expressed in a diagrammatic way. In it food producer from forms the base, जो प्रोड्यूसर होगा वो बिल्कुल बेस पे होगा। अब देखो ये होते हैं इकोलॉजिकल पिरामिड्स। तो जो प्रोड्यूसर होंगे वो आपके बेस पे होंगे, और जो डिफरेंट ट्रॉफिक लेवल्स है, एक ट्रॉफिक लेवल ये हो गया, एक दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, they are shown in a diagrammatic way. तो ecological pyramids, these are the steps of trophic level expressed in a diagrammatic way. In it the food producer they form the base. तो ग्रासेस यहाँ पे होगी मान लो, या प्लांट्स हो गए, green plants, they are form at the base of the pyramid and the top carnivore. और हमने पढ़ा था ना एपेक्स पिरामिड प्रीडेटर या फिर टॉप कार्निवोर, ये क्या होगा, बिल्कुल टिप पे होगा। और we have to study three kinds of ecological pyramids. One is pyramid of number, ठीक है, then other is pyramid of biomass and last is pyramid of energy. So we'll see first pyramid of numbers.
अब what pyramid of number will show, it will show the number of organisms at each trophic level. तो मान लीजिए ये एक ट्रॉफिक लेवल है, इस पे कितने ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है, फिर उस पे उसके बाद कितने हैं, फिर उसके बाद कितने हैं, तो it is shown by the pyramid of number. अब there are two kinds of pyramids of number, one is upright pyramid, other is inverted pyramid, ठीक है। तो अपराइट पिरामिड में क्या होगा, जो बेस होगा ब्रॉड होगा, उसके बाद कम होते जाएंगे, यानी कि नंबर यहाँ पे क्या रहेगा, ज़्यादा रहेगा, फिर नंबर कम होता रहेगा। तो ग्रासेस का नंबर ऑब्वियसली ज़्यादा होता है ग्रास ऊपर से, फिर ग्रास ऊपर का ज़्यादा होता है रैट से, ठीक है, रैट का ज़्यादा होता है स्नेक से, और सबसे कम फिर रॉक का। तो ऐसे जब मूव कर रहे हो आप ऊपर पिरामिड में पीक की तरफ, तो आपके क्या हो रहा है, नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स कम होते जा रहे हैं। This is upright. और इन्वर्टेड में क्या होता है कि जो नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स है, as you move up to the trophic level तो इट विल डिक्रीज। तो ट्री देखो, मान लो एक सिंगल ट्री है तो एक ही नंबर है, बर्ड्स में कुछ बर्ड्स हैं, दस पंद्रह बर्ड्स हैं, पैरासाइट्स वॉर्म्स तो और भी ज़्यादा होंगे, मान लो हंड्रेड वॉर्म्स हैं, और हाइपर पैरासाइट छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, तो वो तो और भी ज़्यादा होंगे, तो ये मान लो थाउजेंड है। तो आप देख रहे हो जैसे जैसे आप ऊपर बढ़ रहे हो ट्रॉफिक लेवल से, तो there is an increase in the number of individuals. So ये क्या होगा, बेस नैरो है, फिर ब्रॉड है, ब्रॉड हो रहा है, और टॉप एकदम ब्रॉड है, तो इन्वर्टेड पिरामिड है। और इसका एग्जाम्पल है ट्री ecosystem. एक ट्री का जो ecosystem है, this is the example of inverted pyramid of number. अब हम देखते हैं पिरामिड ऑफ बायोमास। उसमें भी दो टाइप होते हैं, ठीक है, लेकिन फर्क क्या है पिरामिड ऑफ नंबर और पिरामिड ऑफ बायोमास में, कि जो पिरामिड ऑफ नंबर था that was showing the number of individuals at each trophic level, तो यहाँ पे कितने नंबर हैं, लेकिन जो बायोमास वाला है that will show the weight, ठीक है। So individuals at different trophic levels is weight instead of being counted. तो यहाँ पे वे किया जाता है, ठीक है, तो कितना वेट है इनका इंडिविजुअल्स का, तो प्रोड्यूसर ग्रासेस यहाँ पे वेट ज़्यादा है, ठीक है, उसके बाद हर्बीवोरस का वेट और कम है, टोटल टोटल हर्बीवोरस का करेंगे, ठीक है। फिर प्राइमरी जो कार्निवोर है फॉक्स, उसका और कम है, और टॉप कार्निवोर का और भी कम है। तो बायोम बायोमास क्या हो रहा है, ट्रॉपिक लेवल के साथ डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, बेस क्या है, ब्रॉड है। तो ऐसे जो पिरामिड होता है बायोमास का, उसको बोलते हैं आपका ये अपराइट पिरामिड, एंड इसका एग्जांपल है लैंड ecosystem. और अगर इन्वर्टेड पिरामिड की बात करें तो इन्वर्टेड पिरामिड में क्या होगा, जो नीचे वाला आपका जो सबसे बेस है, ठीक है, जो फर्स्ट लेवल है ट्रॉफिक लेवल, उसका जो आपका बायोमास है that is less than the its above level. तो फाइटोप्लांकटन बिल्कुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, भले ही इनका नंबर ज़्यादा हो लेकिन इनका बायोमास कम है कंपेयर टू स्मॉल फिशेस, और स्मॉल फिशेस का बायोमास और भी कम है लार्ज फिशेस से। तो जो एक्वेटिक ecosystem है, this is the example of inverted pyramid of biomass, जिसमें लार्ज फिश का बायोमास काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि अपेक्स प्रेडेटर है, टॉप पे तो रहेगी, लेकिन इसमें यहाँ पे क्या है, बायोमास ज़्यादा है इसका। तो और जो नीचे वाला है उस फाइटोप्लांकटन्स, ठीक है, वो बिल्कुल बेस पे है लेकिन इनका बायोमास कम है, तो पिरामिड कैसे बन रहा है, इन्वर्टेड।
अब लास्ट पिरामिड है आपका पिरामिड ऑफ एनर्जी। अब देखो अभी तक जो आपने पिरामिड ऑफ नंबर पढ़ा था और पिरामिड ऑफ दूसरा बायोमास पढ़ा था, उसमें आपके इन्वर्टेड भी थे और अपराइट भी था। ये जो पिरामिड है ये ऐसा पिरामिड है जो केवल अपराइट है और इसमें इन्वर्टेड पिरामिड नहीं होता, ये बात याद रखना है, ठीक है। जो लिखा ना at each level trophic level, at each trophic level energy is lost, ठीक है। तो यहाँ पे क्या देखोगे आप, हर एक ट्रॉफिक लेवल के बाद एनर्जी कम ही होती जा रही है। तो जो बेस है वो काफ़ी ब्रॉड है, उसके बाद कम एनर्जी है, फिर कम एनर्जी, कम एनर्जी ट्रांसफर हो रही है, ठीक है। तो हर बात क्या हो रहा है, एनर्जी लेवल कम हो रहा है। तो इससे क्या हो रहा है आपका, at each trophic level energy is lost, so it is always upright. तो ये अपराइट पिरामिड ही बनेगा। Energy is lost because at each level some energy is utilise for the metabolism. तो जो ऑर्गेनिजम्स है कुछ एनर्जी वो लोग क्या करते हैं, मेटाबॉलिज्म में यूज कर लेते हैं, इसलिए जो नेक्स्ट ट्रॉफिक लेवल पे एनर्जी जाती है वो पहले वाले ट्रॉफिक लेवल से कम ही जाती है। तो अगर आप देखो यहाँ पे प्रोड्यूसर है सबसे नीचे, ग्रासेस हो गए, इनके पास एनर्जी कितनी है, टेन थाउजेंड किलो कैल। अब कुछ एनर्जी इन्होंने मेटाबॉलिज्म में यूज की होगी, ठीक है। तो उसके बाद जो ट्रांसफर होगी नेक्स्ट ग्रास ऊपर जो कंज्यूमर लेवल पे वो थाउजेंड होगी, उसके बाद हंड्रेड, फिर टेन। तो जैसे जैसे आप मूव कर रहे हैं the trophic level, the energy is decreasing, so it is a upright pyramid. इसमें ऐसा कभी नहीं होगा कि एक ट्रॉफिक लेवल से लोअर से अगर हायर ट्रॉफिक लेवल में मूव कर रहे हो आप तो आपकी एनर्जी बढ़ जाए, इंक्रीज कभी नहीं होगी, ठीक है। एनर्जी तो कम ही होगी क्योंकि यहाँ पे कुछ एनर्जी कंज्यूम हो चुकी होगी, इसके बाद फिर यहाँ पे कुछ एनर्जी कंज्यूम होगी, तो हर लेवल के बाद एनर्जी कम होगी। तो एनर्जी वाला जो पिरामिड है it will always be upright, ये याद रखना है आपको। अब आओ पॉल्यूटेंट्स एंड ट्रॉफिक लेवल। तो जो आपने डिफरेंट ट्रॉफिक लेवल पढ़े थे, ठीक है, उन पे पॉल्यूटेंट्स की क्या स्टेटस है, कैसे पॉल्यूटेंट वहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। Pollutant specially the non degradable, ठीक है, तो नॉन डिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स की बात करेंगे हम। That one non degradable ones move through the various trophic level in an ecosystem. अगर डिग्रेडेबल हुआ तो डिकम्पोज होके, ठीक है, बाहर ही आ जाएगा, लेकिन जो नॉन डिग्रेडेबल होते हैं मोस्टली वो मूव करते हैं एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल पे। Movement of these pollutants involves two main processes, one is bioaccumulation and another is biomagnification. तो अभी हम समझेंगे बायो एक्यूमुलेशन क्या है। बायो एक्यूमुलेशन क्या है, increase of pollutant from the environment to the first level organism in a food chain. अगर देखो यहाँ पे ग्रासेस है या प्लांट्स है, ठीक है, या कोई क्रॉप्स है, तो जो फर्स्ट लेवल पे जो पॉल्यूटेंट्स की कंसंट्रेशन इंक्रीज होती है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, bio accumulation. Pollutants accumulates here. जैसे एक मान लो यहाँ पे क्रॉप उगी है, ठीक है, आपने क्या किया, पेस्टिसाइड स्प्रे किया, तो सॉइल के अंदर आ गए आपके पॉल्यूटेंट्स, वो क्रॉप के पास गए, कुछ पॉल्यूटेंट्स सॉइल में रह गए। अगली बार फिर पेस्टिसाइड डाला आपने, तो फिर क्या हुआ, वापस क्रॉप्स में डबल और ज़्यादा क्या गए आपके पॉल्यूटेंट्स गए। तो धीरे धीरे एक ही ट्रॉफिकल लेवल पे अगर पॉल्यूटेंट्स एक्यूमुलेट होते जा रहे हैं एक ही ट्रॉफिक लेवल पे, तो उसको बोलते हैं बायो एक्यूमुलेशन। देखो एक्यूमुलेट से ही आ रहे हैं, एक्यूमुलेट हो रहे हैं एक ही जगह पे, तो ये याद रखना है, अगर एक ही ट्रॉफिक लेवल पे एक्यूमुलेट हो रहे हैं पॉल्यूटेंट्स तो उसको क्या बोलेंगे आप, बायो एक्यूमुलेशन।
नेक्स्ट आओ बायो मैग्निफिकेशन, ठीक है। अब उसमें तो क्या था, बायो एक्यूमुलेशन में एक ही ट्रॉफिक लेवल पे एक्यूमुलेट हो रहा था, यहाँ पे क्या करेगा, जब पॉल्यूटेंट मूव करेगा एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल पे, फिर उससे नेक्स्ट, तो क्या होगा, वो मैग्नीफाई होगा और बढ़ता जाएगा, ठीक है। Biomagnification, tendency of pollutants to concentrate, तो यहाँ पे अगर एक था मान लो, यहाँ पे और ज़्यादा हो जाएंगे, यहाँ पे थाउजेंड हो जाएंगे, तो हर लेवल क्या क्या कर रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। Tendency of pollutants to concentrate as they move from one trophic level to the next in order for the biomagnification to occur. अब जो पॉल्यूटेंट्स हैं उनकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक होनी चाहिए अगर बायो एक्यूमुलेशन होएगा, ठीक है, बायो मैग्निफिकेशन होएगा तो, ठीक है। The pollutant must be long lived, तभी तो सस्टेन कर पाएगा इतना लंबी लाइफ, ठीक है। और इट शुड बी मोबाइल और सॉल्यूबल इन फैट, फैट के अंदर सॉल्यूबल होना चाहिए, ये नहीं अगर वाटर के अंदर ही सॉल्यूबल हो गया तो डिके, ठीक है, पूरा डिके हो जाएगा और वॉश आउट हो जाएगा, ठीक है। तो क्या होगा, सॉल्यूबल फैट के अंदर होना चाहिए, वाटर नहीं, it should be fat soluble और बायोलॉजिकली एक्टिव होना चाहिए। तो ये कैरेक्टरिस्टिक चारों याद रखनी है आपको। It should be long lived, लंबा चले, ठीक है, mobile, soluble in fat and biologically active. और अगर एग्जाम्पल की बात करूं तो ये आप देखो इकोलॉजिकल पिरामिड, जू प्लांकटन है, ठीक है। अगर एक जू प्लांकटन की टॉक्सिसिटी वन यूनिट है अगर, ठीक है, और एक यहाँ पे मान लो टेन जू प्लांकटन है और फिश ने क्या खाए, टेन जू प्लांकटन खाए, हर एक की टॉक्सिसिटी एक थी, तो फिश के अंदर कितनी टॉक्सिसिटी होगी, टेन होगी। तो यहाँ पे एक थी टॉक्सिसिटी, यहाँ पे एक फिश के अंदर क्या होगी, टेन होगी, और यहाँ पे एक ग्रास के अंदर कितनी बनती, तो मैग्नीफाई होगी हर लेवल के साथ। उसके बाद मान लो लार्ज फिश, उसने एक लार्ज फिश ने, ठीक है, एक लार्ज फिश ने क्या किया, टेन क्या किया, आपको स्मॉल फिश को कंज्यूम किया, तो एक फिश की स्मॉल फिश की टॉक्सिसिटी थी टेन थी, और एक लार्ज फिश ने टेन अगर कंज्यूम किए स्मॉल फिशेस, तो उसकी जो लार्ज फिश है उसकी टॉक्सिसिटी कितनी होगी, हंड्रेड। तो फिर क्या हो गया, टॉक्सिसिटी या पॉल्यूटेंट मैग्नीफाई हो गए। तो इस चीज़ को क्या बोलते हैं आप, बायो मैग्निफिकेशन, कि हर एक ट्रॉफिक लेवल के बाद जो पॉल्यूटेंट है वो मैग्नीफाई कर रहे हैं, this is known as biomagnification. अब बात करेंगे न्यूट्रिएंट साइक्लिंग या फिर बायोजियोकेमिकल साइकिल्स, ठीक है। And they describes how nutrients move from physical environment to the living organisms. तो जो फिजिकल एनवायरनमेंट है मान लो आपका, ठीक है, एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फेयर, ठीक है, लिथोस्फेयर, तीनों जो भी फिजिकल एनवायरनमेंट है उससे कैसे जो न्यूट्रिएंट्स है वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स में आ रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे अगर लिविंग ऑर्गेनिजम्स में आ रहे हैं तो कैसे एटमॉस्फेयर, लिथोस्फेयर, हाइड्रोस्फेयर से लिविंग ऑर्गेनिजम्स में आ रहे हैं, ठीक है, and recycle back to the environment. देखो हर एक स्पेसिफिक साइकिल तो आप डिटेल में पढ़ सकते हो, लेकिन आपको पहले बेसिक आइडिया होना चाहिए कि न्यूट्रिएंट साइकिलिंग या बायोजियोकेमिकल साइकिल है, इनका कंसेप्ट क्या है। ये एक बिल्कुल साइकिल की तरह चलते हैं। तो पहले हम देखेंगे कैसे एनवायरनमेंट, जो फिजिकल एनवायरनमेंट है, चाहे लैंड हो, चाहे वाटर हो, चाहे एटमॉस्फेयर हो, उससे कैसे न्यूट्रिएंट्स ह्यूमन बींग्स में आते हैं या एनिमल्स में जाते हैं या प्लांट्स में जाते हैं, और उससे वापस वो कैसे एटमॉस्फेयर, लिथोस्फेयर या फिर आपके हाइड्रोस्फेयर में जाते हैं, यानी कि वापस एनवायरनमेंट में कैसे जा रहे हैं, इस पूरी साइकिल को क्या बोलते हैं आप, न्यूट्रिएंट साइकिल, ठीक है। तो ये आपको बेसिक पता होना चाहिए। और ये जो डिवाइड, जो टाइप्स है इसमें, जो आपकी न्यूट्रिएंट साइकिल में, ये टू टाइप्स की होती है, ठीक है। डिपेंड की जो मैटर है उसका रिजर्वायर क्या है, तो एक होगी गैसियस साइकिल, तो इसमें जो मैटर है उसका रिजर्वायर क्या रहेगा, एटमॉस्फेयर या फिर हाइड्रोस्फेयर। तो अगर कोई साइकिल जहाँ से मान लो ये वाटर से स्टार्ट हो रही है, ठीक है, कार्बन नाइट्रोजन साइकिल, ये सारी ये एटमॉस्फेयर से स्टार्ट होंगी, तो अगर रिजर्वायर ये कहाँ से हो गया, हाइड्रोस्फेयर से, तो अगर रिजर्वायर हाइड्रोस्फेयर या एटमॉस्फेयर है तो ऐसी साइकिल क्या होती है, गैसियस साइकिल। और अगर रिजर्वायर आपका अर्थ क्रस्ट है, ठीक है, तो जैसे फॉस्फोरस हो गया, सल्फर, अगर ये कहाँ से अर्थ क्रस्ट से मिलते हैं, यहाँ से अगर स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, साइकिल, तो अगर रिजर्वायर क्या है मैटर का, ये अर्थ क्रस्ट है, तो ऐसी साइकिल को क्या बोलेंगे आप, सेडिमेंट्री साइकिल। इसके एग्जाम्पल है फॉस्फोरस साइकिल और सल्फर साइकिल, ठीक है। अब दोबारा बता देता हूँ आपको, बेसिक आपको पता होना चाहिए कि कैसे जो ये आपके है ना न्यूट्रिएंट्स मूव कर रहे हैं एटमॉस्फेयर, लिथोस्फेयर, हाइड्रोस्फेयर, यानी कि एनवायरनमेंट से, फिजिकल एनवायरनमेंट से कैसे ह्यूमन बींग्स या एनिमल्स या ऑर्गेनिजम्स में आ रहे हैं, और ऑर्गेनिज्म से, ऑर्गेनिज्म से वापस कैसे ये आपके फिजिकल एनवायरनमेंट में जा रहे हैं, ये होती है आपकी न्यूट्रिएंट साइकिलिंग। और डिपेंड करता है कि न्यूट्रिएंट का रिजर्वायर कौन सा है, ठीक है, तो वो उसमें टू बेस, उसके बेसिस पे टू टाइप्स की साइकिल होती है, एक होती है गैसियस और एक होती है सेडिमेंट्री, ठीक है। तो गैसियस में आएंगी आपकी हाइड्रोलॉजिकल साइकिल या water cycle, carbon cycle, nitrogen cycle, और सेडिमेंट्री में आएंगी फॉस्फोरस और सल्फर। उसके बाद है इकोलॉजिकल सक्सेशन और ecosystem डेवलपमेंट। देखो मैंने आपको पहले बताया था कि जो इकोलॉजिकल, ये ecosystem है इसके तीन फंक्शन थे। पहला था एनर्जी फ्लो, उसके अंदर हमने क्या पढ़ा, फूड चेन, फूड वेब और इकोलॉजिकल पिरामिड। उसके बाद हमने सेकंड फंक्शन पढ़ा न्यूट्रिएंट साइक्लिंग, और थर्ड फंक्शन क्या है, इकोलॉजिकल सक्सेशन। तो इकोलॉजिकल सक्सेशन क्या होता है, there is a progressive series of change. तो ये क्या सीरीज ऑफ चेंज है which leads to the establishment of relatively stable climax community. तो पहले एक कम्युनिटी होगी, ठीक है, दैट इज नॉट स्टेबल, फिर वो कुछ चेंज हो गया, कुछ और कम्युनिटी बनी, फिर एक फाइनल जो स्टेबल कम्युनिटी होती है, ठीक है, वो जो एस्टेब्लिश होती है, इस पूरे प्रोसेस को क्या बोलते हैं, इकोलॉजिकल सक्सेशन। कि एक स्टार्टिंग कम्युनिटी से फिर एक मिड कम्युनिटी आई, फिर और कम्युनिटी कोई डेवलप हुई, और फाइनली एक स्टेबल कम्युनिटी बनी, उसको बोलते हैं क्लाइमेक्स कम्युनिटी, ठीक है। तो इस प्रोसेस को पूरे को क्या बोलते हैं, इकोलॉजिकल सक्सेशन या फिर ecosystem development. Progressive series of changes, these are the series of changes which leads to the establishment of a relatively stable, this stable climax community, उसको क्या बोलेंगे हम, इकोलॉजिकल सक्सेशन। अब ये बात देखना, जो पहली स्पीशीज होगी ना, जो पहली स्पीशीज होगी उसको बोलेंगे पायनियर कम्युनिटी, और जो बीच की जितनी भी स्पीशीज हैं या बीच की जो भी लेवल से, इसको बोलते हैं सीरल कम्युनिटी। तो पहली पायनियर, दूसरे बोलते हैं सीरल कम्युनिटी, और जो फाइनल जो होगी स्पीशीज उसको बोलेंगे क्लाइमैक्स कम्युनिटी, ठीक है। तो पायनियर कम्युनिटी क्या है, species first to colonize an area, कोई भी एरिया है उसमें पहले जो स्पीशीज आती है फर्स्ट स्पीशीज, उसको बोलते हैं pioneer community. These are hardy organisms, इनकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है, they are hardy organisms, short life होती है और दे ग्रो वेरी फास्ट।
ठीक है। उसके बाद सीरल और intermediate stage found in the ecological succession advancing towards its climax community. तो जो भी इंटरमीडिएट स्टेज है, ठीक है, ये कौन सी है आपकी, किसमें आएगी, सीरल कम्युनिटी में। और finally climax community is the final stage of succession remaining relatively untouched, unchanged until destroyed by an event such as fire और ह्यूमन इंटरफेरेंस। और जो फाइनल वाली बनी, जो स्टेबल कम्युनिटी है, उसको क्या बोलोगे आप, क्लाइमैक्स कम्युनिटी। अब अगर बात करें इकोलॉजिकल सक्सेशन की, तो it is divided into two parts, one is primary succession, other is secondary. तो जो प्राइमरी सक्सेशन होता है it occurs on the new site, कोई बिल्कुल नई साइट है वहां पे अगर कोई सक्सेशन हो रहा है तो दैट इज प्राइमरी। तो it take place over new site where no community has existed previously, पहले कोई कम्युनिटी वहां पे नहीं थी, ठीक है, बिल्कुल फ्रेश कम्युनिटी स्टार्ट हो रही है वहां पे। तो न्यूली साइट्स पे जो होती है सक्सेशन उसको बोलते हैं प्राइमरी सक्सेशन। जैसे बिल्कुल मान लो आप, अ, रॉक आउटक्रॉप्स हैं या फिर न्यूली फॉर्म डेल्टाज हैं या लावा फ्लोज हैं, बिल्कुल फ्रेश अभी एक डेल्टा बना है, उससे मतलब उस पर कोई कभी, कभी कम्युनिटी थी नहीं, कोई लिविंग कम्युनिटी। तो फर्स्ट जो स्पीशीज आएगी उसको क्या बोलेंगे, पाइनीर। फिर उसके बाद नेक्स्ट सीरल, और फाइनल जो एस्टेब्लिश होगी स्पीशीज उसको बोलेंगे क्लाइमैक्स, ठीक है। तो जो नए एरिया पे नई साइट पे होती है सक्सेशन उसको बोलते हैं प्राइमरी सक्सेशन। और ऐसा सक्सेशन जो ऑलरेडी जहाँ पे मान लो ये डेल्टा के मान लो ये, अ, ऑलरेडी एस्टेब्लिश है, अब किसी कारण से या तो ये पार्शियली डिस्ट्रॉय हो गया या ये कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो गया, उसके बाद फिर जो सक्सेशन स्टार्ट होगा तो होगा सेकेंडरी सक्सेशन। तो सेकेंडरी सक्सेशन क्या होता है, sequential development of the biotic communities after complete और पार्शियल डिस्ट्रक्शन ऑफ एग्जिस्टिंग कम्युनिटी। तो यहाँ पे पहले किसी जगह पे पहले से कोई कम्युनिटी एग्जिस्ट कर रही है, अगर वो डिस्ट्रॉय हुई है उसके बाद जो नई कम्युनिटी डेवलप करती है दैट इज सेकेंडरी सक्सेशन। और जो बिल्कुल न्यूली साइट पे होता है उसको बोलते हैं प्राइमरी सक्सेशन। इसके एग्जाम्पल है बर्न्ट और डिफॉरेस्टेड एरिया। कोई मान लो फॉरेस्ट था पहले से डेवलप था बिल्कुल, उसको डिस्ट्रॉय कर दिया, डिफॉरेस्ट कर दिया, फिर वहां पे नया फॉरेस्ट सिस्टम डेवलप हुआ, दैट इज सेकेंडरी सक्सेशन। या फिर फ्लडेड लैंड्स। तो ये आपका हो गया प्राइमरी और सेकेंडरी सक्सेशन। उसके बाद ecosystem जो चैप्टर है उसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स है वो जो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहला है इंडिकेटर स्पीशीज। ये इंडिकेटर स्पीशीज क्या होती है, ये एक है ना इंडिकेटर स्पीशीज जो कोई एनवायरनमेंट है या ecosystem है उसकी जो मतलब कि जो कंडीशन है उसको इंडिकेट करती है। तो द स्पीशीज हुज प्रेजेंस, उनकी मतलब प्रेजेंस या एब्सेंस या abundance and changes can indicate certain environmental conditions. तो उनकी जो हम देख सकते हैं हम कितना नंबर उनका इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, तो उसके हिसाब से हम क्या कर सकते हैं, एनवायरनमेंट की जो कंडीशन है उसके बारे में पता लगा सकते हैं। तो एग्जाम्पल की बात करें तो mosses, they are the indicator of air pollution and the risk to ecosystem. Air pollution risk to ecosystem. Actually होता क्या है, they get most of their nutrients directly from the air and rain rather than from the soil. तो जब अगर एयर पॉल्यूटेड होगी तो इनकी जो हेल्थ पे फर्क पड़ेगा। अगर इनका नंबर कम हो रहा है, ठीक है, इसका मतलब क्या है, एयर पॉल्यूटेड है, तो इंडिकेट कर रहे हैं एयर की क्वालिटी की, ठीक है। In polluted air they get deteriorate. तो मोसिस क्या है आपका एक बायो इंडिकेटर का एग्जाम्पल है।
तो आपको एग्जाम्पल ऐसे पूछ लेंगे which of them are bio indicators. तो पहले क्या है मॉसेस, दूसरा क्या है लाइचेंस। तो लाइचेंस भी क्या करते हैं, एयर पॉल्यूशन या एयर की क्वालिटी को इंडिकेट करते हैं। फिर है स्टोन फ्लाइज, ये क्या करते हैं, वाटर के अंदर आपको बताएगा कि उसकी ऑक्सीजन लेवल कम है कि ज़्यादा है, ठीक है। तो oxygen level in water, stone flies. दूसरा आपको कंफ्यूज भी कर सकते हैं कि stone flies they indicate the air quality, जबकि क्या इंडिकेट करता है, वाटर क्वालिटी। ट्यूबिफेक्स, ठीक है, ट्यूबिफेक्स क्या करता है, indicator of non potable oxygen poor water. अगर ट्यूबिफेक्स है, प्रेजेंट है, तो वो क्या इंडिकेट करेगा कि वाटर काफ़ी पॉल्यूटेड है, नॉन पोर्टेबल है और ऑक्सीजन पुअर वाटर है। स्पैरो, देखो अगर स्पैरो की प्रेजेंस है तो यानी कि अर्बन ecosystem काफ़ी हेल्दी है। और आजकल आप काफ़ी अर्बन एरियाज में देखते हो क्योंकि एयर पॉल्यूशन है और बाकी चीज़ें एनवायरनमेंट कंडीशन डिटोरिएट हो रही है, उसके कारण क्या हो रही है, स्पैरोज भी कम होती जा रही हैं। तो जो sparrow it is also है बायो इंडिकेटर स्पीशीज, ठीक है। तो urban ecosystem, air, water, vegetation, अगर इनकी क्वालिटी शो करती है प्रेजेंस ऑफ स्पैरो। उसके बाद एल्गल ब्लूम्स, तो एल्गल ब्लूम्स किसके क्वालिटी शो करेगी आपकी, वाटर की, ठीक है। तो ये शो करेगा अगर एल्गल ब्लूम ज़्यादा हो रहा है तो नाइट्रेट और फॉस्फेट क्या है, पानी में ज़्यादा है। तो these all are indicator species, ये वर्ड याद रखना, इंडिकेटर स्पीशीज। एग्जाम्पल है mosses, mosses, lichen, stone flies. Stone flies में याद रखना कि ऑक्सीजन लेवल इन वाटर, तो वाटर से रिलेटेड है। ट्यूबिफेक्स ये किससे रिलेटेड है, ये भी वाटर से रिलेटेड है। स्पैरो अर्बन सिस्टम से और एल्गल ब्लूम्स वाटर से। उसके बाद है एलियन स्पीशीज। अब एलियन स्पीशीज क्या होती है कि एक पर्टिकुलर लोकेशन में कोई बाहर से स्पीशीज अगर इंट्रोड्यूस की है, दैट इज या बाहर से स्पीशीज आई है, तो उसको बोलेंगे एलियन स्पीशीज। अब उनमें से कुछ क्या हो सकती है जो जहाँ पे इंट्रोड्यूस की गई है, ठीक है, यानी कि डेस्टिनेशन पे, तो वो वहाँ पे नुकसान नहीं पहुँचा सकती है, तो उनको बोलते हैं इन्वेजिव स्पीशीज। तो alien species, species introduce outside its normal distribution, some of them turn invasive and cause decline और एक्सटिंक्शन ऑफ इंडिजिनियस स्पीशीज, ठीक है। और इनवेसिव वही होंगी, अ, स्पीशीज जो बाहर से आई है और नुकसान कर रही है पर्टिकुलर ecosystem में। इज ए नॉन नेटिव, वहाँ की लोकल किसी जगह की लोकल नहीं है, नॉन नेटिव स्पीशीज है that does not naturally occur in a specific area and likely to cause, and they are likely to cause an economic और environmental harm to the human, to the, uh, sorry environmental harm और हार्म टू ह्यूमन हेल्थ। तो they can likely to cause, uh, harm to environment और ह्यूमन हेल्थ। तो ऐसी स्पीशीज को क्या बोलेंगे, इन्वेजिव स्पीशीज। एग्जाम्पल है आपके लांटाना या फिर वाटर हाइकिंथ। कम देख, अब होता क्या है कि अगर बाहर से जो स्पीशीज आती है ना, जो ये लोकल स्पीशीज होती है, उनके साथ क्या करेंगी, कंपीट करेंगी रिसोर्सेज के लिए। अब ज़्यादा रिसोर्स ये लोग ले लेते हैं, ठीक है, जो इन्वेसिव स्पीशीज होती है, और जो लोकल स्पीशीज होती है उसको रिसोर्स मिलते नहीं और उसकी डेथ स्टार्ट हो जाती है। नेक्स्ट टर्म है एंडेमिक स्पीशीज। तो एंडेमिक स्पीशीज क्या होती है, ये एक पर्टिकुलर रीजन में मिलती है, तो it just found in a particular region.
जैसे मान लो हिमालयन का कोई रीजन है हिमालयाज में, तो वहाँ पे कोई पर्टिकुलर स्पीशीज मिल रही है जो और कहीं नहीं मिल रही, तो वो that is species endemic species to Himalayan region. ऐसे वेस्टर्न घाट में कोई स्पीशीज अगर मिल रही है और वो और कहीं नहीं मिल रही है तो उसको बोलते हैं that is endemic to Western Ghat. तो found in just one particular region and nowhere else in the world, that is endemic species. उसके बाद है keystone species. Keystone species क्या करती है, पूरे ecosystem को डिफाइन करती है। It helps define an entire ecosystem, ठीक है। जैसे मान लो अगर आपको अफ्रीकन, अ, जो एलिफेंट है या उनकी बात करें तो आपको एक पिक्चर आनी चाहिए कि सवाना ecosystem की बात हो रही है, तो पूरे ecosystem को डिफाइन कर दिया उसने, ठीक है। Any organism from plant to fungi to animals can be a keystone species and have huge influence on the food web. और इनका काफ़ी इन्फ्लुएंस होता है फूड वेब पे। तो एक तो पहली बात तो क्या डिफाइन करती है, और दूसरा क्या huge influence on the food webs. ये दो वर्ड याद रखना है आपको कीस्टोन स्पीशीज के अंदर। एग्जाम्पल है आपके African savanna elephants are the keystone species. उसके बाद है umbrella species, species that indirectly protects many other species in that area, तो उसको क्या बोलते हैं आपकी अम्ब्रेला स्पीशीज। तो मतलब अम्ब्रेला क्या होता है, कवर करता है पूरा, तो इस बाकी सारी स्पीशीज को भी प्रोटेक्ट कर लेती है। जैसे टाइगर क्या है आपकी अम्ब्रेला स्पीशीज है, अगर आपने टाइगर को बचा लिया तो आप पूरे ecosystem को बचा लेते हो। कैसे? अगर मान लो एक टाइगर है, ठीक है, अगर आप टाइगर की पॉपुलेशन सारी खत्म हो गई है, तो अगर टाइगर खत्म हो गई तो क्या होगा, डियर की पॉपुलेशन बढ़ेगी। अगर डियर की पॉपुलेशन बढ़ेगी तो डियर क्या होंगी, सारी ग्रास को खा जाएंगी जो भी घास, तो ग्रास ही खत्म होगी तो पूरा ग्रासलैंड ecosystem है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो यानी कि एक टाइगर के खत्म होने से पूरा ecosystem डिस्ट्रॉय हो गया। और अगर आपने टाइगर की पॉपुलेशन को कंजर्व कर रखा है तो पूरा ecosystem क्या रहेगा, बच के रहेगा, यानी कि सेव रहेगा, कंजर्व रहेगा। तो ये ऐसी स्पीशीज होती है, that species that indirectly protect many other species in that area. Example है आपका ये टाइगर। अब है फ्लैगशिप स्पीशीज, ठीक है। फ्लैगशिप देखने में समझ आता है, फ्लैगशिप प्रोग्राम्स भी होते हैं जो काफ़ी हाइप्ड रहते हैं, कैरिस्मेटिक रहते हैं, देखने में ही आपको लगेगा बड़ा अच्छा है, ठीक है। तो flagship species they are charismatic in nature and they are used as ambassador to draw society's attention. जैसे कि अगर राइनोसोरस की बात करें, ठीक है, तो देखने में लगता है बड़ा अच्छा जानवर है और आपको एकदम से काजीरंगा की याद आती है, ठीक है। तो पूरे ecosystem को भी डिफाइन करते हैं और देखने में भी काफ़ी अच्छे रहते हैं, देखने में अच्छा लगता है, ठीक है। टाइगर्स हो गए, ये सब क्या है आपके फ्लैगशिप स्पीसीज है। Charismatic in nature, they are used as an ambassador to draw society's attention towards the need to conserve them. अब देखा नहीं कई बार आपको, अ, राइनोसोरस का हॉर्न निकाल देते हैं तो काफ़ी एक पिटी सी आती है, अ, फील आता है कि यार कैसे इनका हॉर्न निकाल रहे हैं, तो सोसाइटी का पूरा ध्यान जाता है कि हमें कंजर्व करना चाहिए टाइगर या राइनोसोरस की पॉपुलेशन को, ऐसे टाइगर के साथ होता है, ठीक है। तो ये होती है कैरिस्मेटिक स्पीसीज होती है, और जब उसको उनको कंजर्व करते हैं तो पूरा ecosystem कंजर्व होता है, ठीक है, और साथ साथ जो बाकी स्पीसीज है उनको भी कंजर्वेशन में हेल्प मिलती है।
By focusing on their conservation the status of many other species may also be improved. Example है आपका राइनोसोर्स, और अगर कोल्डर रीजन की बात करें तो वहाँ पे पोलर बियर। अगर पोलर बियर देखने में बड़ा अच्छा लगता है, ठीक है, बियर, तो फिर उसको लोग क्या कहते हैं, कंजर्व करने की कोशिश करते हैं, और उसको कंजर्व करने क्या होता है, पूरा ecosystem कंजर्व होता है और बाकी स्पीशीज को फायदा हो जाता है। तो ऐसी स्पीशीज जो कैरिस्मेटिक है, ठीक है, एम्बेसडर होती है पर्टिकुलर ecosystem की, उसको बोलते हैं फ्लैगशिप। देखो डिफरेंट वर्ड से याद रखना है आपको। एंडेमिक एक लोकल रीजन की है, कीस्टोन जो डिफाइन करती है पूरे ecosystem को, umbrella species it leads to the protection of other species also, और फ्लैगशिप स्पीशीज ये आर करिश्मेटिक स्पीशीज। लास्ट है इकोटाइप। इकोटाइप क्या होता है? Genetically distinct geographical variety of a population और race within a species, यानी कि एक ही स्पीशीज, जैसे मान लो ह्यूमन बींग्स हो गए या जैसे बियर हो गया, तो स्पीशीज एक है, उसके अंदर ही डिफरेंट रीजन्स में डिफरेंट वैरायटी मिल रही है, ठीक है, उसका मॉर्फोलॉजिकल चेंज, मॉर्फोलॉजी है वो डिफरेंट है, which is adapted to a specific environmental condition, they are typically show morphological difference आते हैं। एग्जाम्पल ब्राउन बियर और पोलर बियर। तो ब्राउन बियर और पोलर बियर, या फिर मान लो इंडियन में जो पॉपुलेशन है, इंडिया पॉपुलेशन है और जो अफ्रीका की पॉपुलेशन है, है तो ह्यूमन बींग्स ही, होमोसेपियंस, लेकिन जो उनके मॉर्फोलॉजिकल है वो मॉर्फोलॉजी डिफरेंट है। तो ये क्या है, इको टाइप के एग्जाम्पल है। अगर आप ब्राउन बियर को देखोगे इसका कलर कैसे ब्राउन है और पोलर बियर का व्हाइट है, यानी कि कुछ मॉर्फोलॉजिकल चेंज आ गए डिफरेंट एनवायरनमेंट में रहने के कारण, बाकी स्पीशीज सेम है। तो ऐसी स्पीशीज जिनकी मॉर्फोलॉजी अलग है, ठीक है, लुक अलग है देखने में, पर वो एक ही स्पीशीज से बिलोंग करते हैं, ऐसे दो ऑर्गेनिज्म, उसको बोलते हैं इकोटाइप। अब कुछ एक्स्ट्रा ज्ञान दे देता हूँ आपको, ठीक है। अगर प्रोडक्टिविटी की बात करें तो प्रोडक्टिविटी ऑफ एन ecosystem ये क्या होता है, it is the rate of biomass production. तो कई बार क्वेश्चन आता है अरेंज करो डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ प्रोडक्टिविटी या इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ प्रोडक्टिविटी। तो सबसे ज़्यादा इन जो दे रखा है इनमें प्रोडक्टिविटी सबसे ज़्यादा किसकी होती है, एल्गल बेड्स या फिर रीफ्स की। उसके बाद है आपकी ये है decreasing order of net primary productivity, सबसे ज़्यादा है एल्गल बेड्स एंड रीफ्स, उसके बाद ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, उसके बाद टुंड्रा एंड एल्पाइन, ठीक है, और फिर ओपन ओशियन और फिर डेजर्ट। ये आपको याद रखना है, ठीक है। सबसे ज़्यादा किसकी है, एल्गल बेड एंड रीफ्स, फिर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, उसके बाद फिर tundra alpine, then open ocean और लास्ट में डेजर्ट। अब देखो जो भी हमने टॉपिक पढ़ा है, बिल्कुल बेसिक पढ़ाया था मैंने आपको, उसके अंदर भी आप देखना प्रीवियस ईयर में कुछ क्वेश्चन आप आराम से सॉल्व कर पाओगे। तो ये प्रीवियस क्वेश्चन जो ईयर्स में क्वेश्चन आए हुए हैं मैंने उनका एग्जाम्पल लिया है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं हम, with reference to the food chain ecosystem consider the following statement. First, a food chain illustrates the order in which a chain of organ, organism feed upon one another. तो ठीक है, a food chain illustrates the order, तो मैंने बताया ना एक के बाद एक ऑर्डर दिखा रहा है, in which a orga-, uh, in which a chain of organism feed upon one another. तो एक ऑर्गेनिज्म दूसरे को खा रहा है, पूरी चेन बन रही है, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट ठीक है।
Food chain are found within the population, नहीं, अब ये पॉपुलेशन है यहाँ पे, विद इन द पॉपुलेशन थोड़ी है, इंटर पॉपुलेशन है, फिर दूसरी पॉपुलेशन आ रही है, हर एक डिफरेंट ट्रॉफिक लेवल पे मिलता है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। अब food chain illustrates the number of organisms, number की बात कहाँ होती है, ठीक है, वो तो पिरामिड ऑफ नंबर करता है, of organism which are eaten by others, ना ये बताता है किसने कितना खाया है, नंबर नहीं बताता, ठीक है, तो ये भी स्टेटमेंट गलत है, तो इसका आंसर आएगा ओनली वन। तो देखो आपने बस बिल्कुल आपको बेसिक कंसेप्ट बताए थे मैंने आपको, उससे भी आप UPSC के Previous year question के आंसर दे सकते थे। नेक्स्ट देखो आप, which one of the following term describes not only the physical space occupied by the organism but also its functional role in the community. तो physical space plus functional role, मैंने आपको बताया था ना प्लेस और फंक्शनल रोल, तो कौन सी टर्म डिफाइन करती है, इकोलॉजिकल नीश, जो हमने प्लांट वाला एग्जाम्पल किया था उससे बताया था कि हर एक स्पीशीज का अपना क्या होता है, फंक्शन होता है और एक पर्टिकुलर जगह पे रहती है। तो not only physical space but functional role, तो ये कौन डिफाइन करेगा, इकोलॉजिकल नीश। बिल्कुल सिंपल कंसेप्ट से हो रहे हैं आपके answer. With reference to the food chain in ecosystem, which of the following kinds of organisms are known as decomposer organisms. ये भी मैंने आपको बताया था बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट के अंदर क्या क्या आते हैं, ठीक है। पहले बताया था प्रोड्यूसर, कंज्यूमर, डिकम्पोजर। डिकम्पोजर में क्या क्या बताया था, बैक्टीरिया, फंजाई, वायरस तो नहीं बताया, तो बैक्टीरिया और फंजाई टू एंड थ्री आएगा आंसर, ठीक है। उसके बाद which of the following is a correct sequence of food chain. अगर ऐसा क्वेश्चन कभी आपके साथ है फिर आपके बेसिक्स काम आएंगे। मैंने आपको बताया था फूड चेन के अंदर पहले प्रोड्यूसर होगा, फिर आपका हर्बीवोरस मान लो, ठीक है, कंज्यूमर मान लो, फिर कार्निवोर होंगे, तो ऐसे लेवल बढ़ता है, फिर टॉप कार्निवोर होगा। तो अगर आप बात करो डायटम्स की, तो डायटम्स क्या होता है, फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं, ठीक है, तो ये क्या होंगे, प्रोड्यूसर्स होंगे, ठीक है। और क्रूटेसेंस ये होते हैं जू प्लैंक्टन्स, ये फाइटो और वो जू, तो ये क्या होगा, प्राइमरी कंज्यूमर होगा, और ये सेकेंडरी कंज्यूमर होगा। ये क्या है, फिश है। तो ऑर्डर जो इसका आएगा which of the following correct, तो ये आएगा पहले सबसे डायटम्स, फिर क्रुस्टासेंस, सियंस और फिर हेरिंग्स। उसके बाद which one of the following, ये भले आपको नाम ये थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है अगर इसको नाम नहीं बताऊं, लेकिन अगर आप कहीं ना कहीं दिमाग लगा रहे हो, ठीक है, कि मेरे को सबसे पहले प्रोड्यूसर देखना है, और डायटम वैसे ज्योग्राफी में सुनते ज़्यादातर हम, ठीक है, लेकिन अगर आपको पता है थोड़ा डिफिकल्ट लेवल पे था, लेकिन कई लोग अगर इसे नाम सुना होगा ना, हेरिंग्स का पता होता है, फिश होती है, ठीक है, डायटम्स का अगर आइडिया हो तो ये थोड़ा मतलब मैनेज करना था इस क्वेश्चन को आपको, और कंसेप्ट तो यही लगेगा। उसके बाद है which one of the following is the best description of the term ecosystem. ये तो बिल्कुल सीधा है, डेफिनेशन आपको करवाई थी मैंने कि physic living organisms, community of living organisms plus their physical environment और उनका रिलेशन आपस में, ठीक है। तो ये क्या होता है, ecosystem, they are exchanging matter और न्यूट्रिएंट्स।
तो इसमें अगर आप देखो a community of organism interacting with one another, तो केवल इंटरेक्टिंग नहीं, उसके बाद that part of earth which is inhabited, ये तो है ही नहीं। The a community of organism, वो आप बिल्कुल सेम डेफिनेशन पे आ रहा है, together with their environment in which they live. तो मैंने बताया था आपको दोनों चीज आएंगी इसमें, कम्युनिटी भी आएगी प्लस उनका फिजिकल एनवायरनमेंट भी आएगा, तो ये डेफिनेशन करेक्ट होगी। The flora and fauna of a geographical area, ये नैरो है डेफिनेशन, जो करेक्ट डेफिनेशन है वो यही है। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे आप बाकी दोस्तों के साथ शेयर करें और UPSC AKHADA की बाकी वीडियोस देखते रहें ताकि आपको रेलिवेंट और क्वालिटी कंटेंट मिले। धन्यवाद।